Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। सो friends, आज के इस video में हम जानेंगे bsc nursing के बारे में। bsc nursing से जुड़ी हुई कुछ पॉइंट्स हैं जिनके बारे में हम इस video में डिस्कस करेंगे, जैसे कि what is bsc nursing, bsc nursing क्या है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, ड्यूरेशन क्या रहती है, फीस क्या रहेगी bsc nursing course की, एडमिशन प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, syllabus क्या है एंड job profile क्या रहती है। सो, ये जानकारी हम इस video में जानेंगे। अगर आप bsc nursing करना चाहते हैं या bsc nursing से जुड़ी हुई जानकारी चाहते हैं, video को एंड तक पूरा देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या आपने अब तक channel को subscribe भी नहीं किया है तो channel को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको वीडियोस का notification मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं bsc nursing क्या है या bsc nursing course के बारे में। bsc nursing, इसको हम वैसे तो सब लोग जानते हैं, लेकिन bsc nursing के लिए हम कह सकते हैं बैचलर ऑफ साइंस नर्सिंग। यह एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स है। जैसे कि जो bsc होते हैं, अगर आप नर्सिंग फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप bsc nursing इसमें कर सकते हैं। एंड ये जो bsc nursing कोर्सेज हैं वो टू टाइप्स के रहते हैं, एक bsc nursing and post basic nursing. BSc nursing four years का रहता है and post basic nursing two years का रहता है। ओके, सो ये टू टाइप्स के नर्सिंग कोर्सेज हैं। अब हम इसके लिए एलिजिबिलिटी देखेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, तो bsc nursing अगर आप करना चाहते हैं तो आपका मिनिमम ट्वेल्थ पास जरूरी है, physics, chemistry and bio side से। आपने बायो साइड से ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया है मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, तब आप bsc nursing course कर सकते हैं। bsc nursing course के लिए एलिजिबल रहते हैं। इसी तरह से जो सेकेंड कोर्स था, जो पोस्ट बेसिक नर्सिंग, उसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है वो कुछ डिप्लोमा कोर्सेज रहते हैं, जैसे कि जीएनएम हुआ, आप ये कोर्स करते हैं, उसके बाद में अगर आप करना चाहते हैं नर्सिंग तो आप पोस्ट बेसिक नर्सिंग कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे फीस की। bsc nursing course की फ़ीस क्या रहती है, तो वैसे फ़ीस पंद्रह हज़ार से एक लाख, ये एक एवरेज है क्योंकि कॉलेज बाय कॉलेज ये वेरी करता है, कॉलेज पर डिपेंड करेगा आप किस कॉलेज से कर रहे हैं। तो एक एवरेज फीस हम यहाँ पर देखेंगे तो पंद्रह हज़ार से लेकर के एक लाख ये आपका एक साल का फीस लग सकता है bsc nursing course को करने के लिए। ठीक है, ये bsc nursing course है, पोस्ट बेसिक का मैं यहाँ पर नहीं बता रही हूँ, और bsc nursing course के लिए फीस एवरेज है। अब हम जानेंगे admission process. BSc nursing course करने के लिए आप किस तरह से एडमिशन ले सकते हैं, तो bsc nursing course में आप entrance exam एंड मेरिट के बेस पर एडमिशन ले सकते हैं। कुछ कॉलेजेस हैं जो आपको मेरिट के बेस पर एडमिशन देते हैं, कुछ कॉलेजेस हैं जो entrance exam लेते हैं। अब ये entrance exam नेशनल लेवल का भी हो सकता है या स्टेट लेवल का हो सकता है, या फिर यूनिवर्सिटी या कॉलेज जहाँ से आप कर रहे हैं वो कॉलेज लेवल पर भी अपना entrance exam ले सकते हैं। बट कुछ कॉलेजेस हैं जो ट्वेल्थ की परसेंटेज जो आपकी रहती है उसके बेस पर मेरिट तैयार करते हैं और आपको एडमिशन दिया जाता है।
कुछ हम entrance exam देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पर आपको जैसे कि NEET national level entrance exam जो होता है ये नेशनल लेवल का रहता है, तो आपको नीट एग्जाम भी देना पड़ सकता है। किसी किसी कॉलेजेस में नीट के बेस पर एडमिशन दिया जाता है, या सेट SAAT ये यूनिवर्सिटी लेवल entrance exam है। CENTAC state level entrance exam है ये, ITM, NEST। सो ये डिपेंड करता है किस कॉलेज से आप एडमिशन ले रहे हैं, वहाँ पर मेरिट या entrance exam के बेस पर आपको एडमिशन दिया जा रहा है। ठीक, अब हम बात करेंगे syllabus की। अब हम जानेंगे, अ, bsc nursing का syllabus क्या रहता है। तो यहाँ पर हम ईयरली देखेंगे, ईयर वाइज देखेंगे कि आपको first year, second year, third year, fourth year में आपको क्या स्टडी करनी होती है। तो फर्स्ट ईयर में जो आपको स्टडी करनी होती है वो है anatomy, physiology, nutrition, biochemistry, nursing foundation, psychology, introduction to computer. ये आपका फर्स्ट ईयर का syllabus है जो आपको फर्स्ट ईयर में स्टडी करना होता है। अब हम जानेंगे सेकेंड ईयर में। सेकेंड ईयर में आपको स्टडी करना होता है sociology, pharmacology, pathology, genetics, medical surgical nursing first, community health nursing, microbiology, environmental science. ये आपका सेकेंड ईयर का syllabus है जो आप सेकेंड ईयर में स्टडी करते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे थर्ड ईयर का। थर्ड ईयर में आपको क्या स्टडी करना होता है, तो थर्ड ईयर का जो आपका syllabus रहेगा वो है medical surgical nursing, child health nursing, mental health nursing and communication and educational technology. ये थर्ड ईयर का आपका syllabus है जो आपको थर्ड ईयर में स्टडी करना होता है। अब हम जानेंगे फोर्थ ईयर का। फोर्थ ईयर में आपका जो syllabus रहता है midwifery and obstetrical nursing, community health nursing two, nursing research, management of nursing service and education. So ये आपके फोर ईयर का syllabus है जो आपको स्टडी करना होता है। अब हम देखते हैं job profiles. BSc nursing course complete करने के बाद क्या जॉब प्रोफाइल्स रहती हैं, आप किस तरह से जॉब ले सकते हैं। तो bsc nursing, आप नर्सिंग कोर्स है, नर्सिंग कंप्लीट करते हैं तो आप नर्स बन सकते हैं या nurse supervisor, nursing educator and medical coder आप बन सकते हैं। सो ये नर्सिंग फील्ड से जुड़ा हुआ कोर्स है, नर्सिंग कोर्स है, तो आप नर्सिंग से ही रिलेटेड आपकी जो जॉब प्रोफाइल्स रहने वाली है। अब हम बात करेंगे टॉप कॉलेजेस की। कौन से टॉप कॉलेजेस हैं, वैसे आपको जो भी, अ, नियरेस्ट आपके है आप उससे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं कुछ आपको सजेस्ट करूँगी, जैसे कि एम्स न्यू दिल्ली, एम्स जो, अ, कॉलेज है वहाँ से आप कर सकते हैं, या PGIMER Chandigarh, CMC Vellore, BHU Varanasi, West Bengal University of Health Science and Christian Medical College Tamil Nadu. So ये कुछ bsc nursing, अ, कॉलेजेस हैं जहाँ से आप कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आपके स्टेट में आपके नियरेस्ट जो भी, अ, कॉलेज है, जो भी यूनिवर्सिटी है, आप जहाँ से सूटेबल रहता है आप वहाँ से ये कोर्स कर सकते हैं।
जहाँ तक है यही कोशिश करें कि bsc nursing course आप अगर आप करते हैं तो आप गवर्नमेंट कॉलेज से करें। गवर्नमेंट कॉलेज से करने पर आपको फ़ीस कम पे करनी होगी, कम आपका खर्चा होगा। तो उसी कोर्स को अगर आप करने में ज़्यादा प्राइवेट कॉलेज से करते हैं तो आपको ज़्यादा पे करना पड़ता है। सो कोशिश कीजिए आप गवर्नमेंट कॉलेज से करें। एंड साथ ही ये भी कंफर्म कर लीजिएगा कि आप जिस भी कॉलेज से कर रहे हैं वहाँ पर एडमिशन किस तरह से दे रहे हैं, मेरिट के बेस पर दे रहे हैं, क्योंकि मिनिमम परसेंटेज फिफ्टी परसेंट रखा गया है, लेकिन कुछ कुछ कॉलेजेस हैं जहाँ पर फोर्टी फाइव परसेंट भी ले लिया जाता है। तो आप कॉलेज पर, आप जिस भी कॉलेज से कर रहे हैं वहाँ पर एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, entrance exam के बेस पर है, आपको मेरिट के बेस पर एडमिशन दे रहे हैं। साथ ही ये bsc nursing courses हैं, नर्सिंग में और भी कई कोर्सेज अवेलेबल हैं, जैसे diploma courses, certificate courses available हैं, A N M, G N M, ये जो कोर्सेज हैं इन पर मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है। कुछ और अदर कोर्सेज भी हैं जिन पर मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, आपको वहाँ पर सारे जो नर्सिंग से या मेडिकल फील्ड से रिलेटेड जो कोर्सेज हैं उनके बारे में आपको वहाँ पर जानकारी मिलेगी। साथ ही अगर आप किसी कोर्स के बारे में जानकारी चाहते हैं, किसी जैसे कि अदर जो नर्सिंग कोर्सेज रहते हैं डिप्लोमा या सर्टिफिकेट के बारे में, तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा किस कोर्स के बारे में आप जानकारी चाहते हैं। कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करने का। ओके फ्रेंड्स, तो ये video bsc nursing course के बारे में था। bsc nursing course क्या है, आप किस तरह से कर सकते हैं, क्या फीस रहती है, क्या syllabus रहता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो video Ko लाइक कर लीजिएगा। लाइक करने के साथ ही अपने friends and relatives के साथ भी शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। साथ ही मेरे second channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जिस पर मैं GK, riddles, Hindi पहेलियाँ एंड reasoning क्वेश्चंस लाती हूँ। अगर आप उसमें इंटरेस्ट रखते हैं तो आप उस channel पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लिंक पर जाइए, channel को विजिट कीजिए। अगर आपको पसंद आता है तो उसको लाइक करने के साथ subscribe भी कर लीजिएगा। Thank you.